बायोपिक कहानियां हमेशा से फिल्मकारों को आकर्षित करती है और बात जब देश के सबसे सेलिब्रेटेड सेना प्रमुख और पहले फील्ड मार्शल मानिक शाह की हो तो आपका जोश चरम पर होता है। फिर राजी जैसी सफल फिल्म की जोड़ी मेघना विकी का कॉम्बिनेशन आपको खूब उम्मीद दे ही जाता है। तो आइए दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Sam bahadur movie को। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। तो कहानी की शुरुआत होती है मानिक शाह के जन्म से, जहां उसके माता पिता उसका एक अलग नाम रखना चाहते थे, इसलिए वो उसका नाम साइरस रखते हैं। लेकिन जब उन्हें मालूम चला कि साइरस तो उनके एरिया के सबसे फेमस चोर का नाम है तो वो उसका नाम बदल कर सैम रख देते हैं। जिसके बाद कहानी 1932 में भारतीय सैन्य अकेडमी देहरादून के पहले दल में शामिल होने से शुरू होती है। और सैम जब देहरादून की अकेडमी में थे तो सैम बहुत ही नटखट और शरारती थे और एक दिन अकेडमी के कुछ दोस्तों के साथ मिलकर वो एक दिन पार्टी करने के लिए चले गए, लेकिन जब वो पार्टी से वापस आए तो वो परेड में शामिल नहीं हो पाए। और ये बात जब कमांडर को मालूम चली तो यहाँ पर सैम को 15 दिन की पनिशमेंट दी जाती है। वैसे अकेडमी थी तो देहरादून में, लेकिन यहाँ पर अंग्रेजों का राज चला करता था, इसलिए जो भी सारे बड़े ऑफिसर हुआ करते थे वो सारे ही अंग्रेज थे। और सैम अकेडमी से ही हर एक चीज में एक्सपर्ट थे, फिर चाहे वो बॉक्सिंग क्यों ना हो। तो फाइनली सैम का इंडियन आर्मी में सिलेक्शन हो गया था, इसलिए वो पार्टी करने के लिए जाते हैं, जहां पर जाने के बाद उनकी मुलाकात होती है सेल्लो नाम की एक लड़की से और उसे देखते ही सैम को उससे प्यार हो जाता है। सैम यहाँ पर सेल्लो से कहता है कि तुमसे कई सारे लोग बात करने के लिए मरे जाते होंगे, कई तरह के फ्लर्ट भी करते होंगे, लेकिन आज मैं जो तुमसे कहने जा रहा हूँ ये बात आज तक किसी ने भी नहीं कही होगी। यहाँ पर सैम उससे कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। जिसके बाद कहानी कुछ साल आगे पहुँच जाती है और हमें बताया जाता है कि सैम और सिल्लो की शादी हो चुकी है और उनकी एक बच्ची भी है। और सैम और सिल्लो दोनों ही पारसी फैमिली से बिलोंग करते हैं।
अब आगे 4 फरवरी 1935 को Sam Manik shaw के कमीशनिंग पर
उन्हें दूसरी बटालियन रॉयल स्क्वाड में तैनात किया गया, क्योंकि भारतीय यूनिट में भेजे जाने से पहले ब्रिटिश यूनिट में तैनात होना मानक अभ्यास था। अब आगे हम देखते हैं कि सेकंड वर्ल्ड वार के समय पर जब जापान जब बर्मा पर अटैक करने वाला था, तब सैम को बर्मा में बारहवीं फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट के रूप में तैनात किया गया और उसके साथ बहुत बड़ी यूनिट भी शामिल थी। तो जब सैम की पूरी यूनिट बर्मा के लिए निकल रही होती है, तभी अचानक से हम देखते हैं कि जापानी फौजी जो है वो सैम की यूनिट पर अटैक कर देती है, जो कि एयरक्राफ्ट के द्वारा किया गया था, जिस वजह से यहाँ पर बहुत सारे फौजी मारे गए थे और कई सारे फौजी घायल हो चुके थे। इस अटैक का कोई तोड़ नहीं था क्योंकि ये एयरक्राफ्ट के द्वारा किया गया था। यह अटैक जापानियों ने इसलिए किया था ताकि सारे फौजी डर कर वापस चले जाएं, लेकिन सैम की यूनिट ऐसी नहीं थी। सैम की यूनिट ने उनका डट के सामना किया और 50 फौजी शहीद हो जाने के बावजूद वो लोग पीछे नहीं मुड़े बल्कि आगे बढ़े। अब रात हो जाती है और सैम अपने सारे फौजियों से कहता है, जापानी आर्मी कभी भी पगोड़ा हिल तक पहुंच सकती है, इसलिए हमें जल्द से जल्द पगोड़ा हिल को अपने कब्जे में लेना है। और रात को ही सैम ने अपने सारे फौजियों की एक बात समझा दी थी कि चाहे किसी को भी कुछ भी हो जाए, लेकिन ये मिशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और कोई भी पीछे नहीं मुड़ेगा। अब अगले दिन जब सैम की यूनिट पगोड़ा हिल्स के लिए चढ़ाई कर रही थी, तभी अचानक से जापानी फौजी उनके ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन इसके बावजूद वो उनसे डटकर सामना करते हैं और इसी अटैक में सैम को नौ गोलियां लग जाती है, जिस वजह से वो पूरी तरह से इंजर्ड हो चुके थे। इसके बावजूद वो सारे फौजियों से आगे जाने को ही कहते हैं और सभी को ऐसा ही लगा था कि सैम अब शहीद हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि सैम कुछ दिन बाद ही रिकवर हो चुके थे। और सबसे बड़ी बात, फौजियों ने पगोड़ा हिल्स पर पूरी तरह से कब्जा कर लिया था। और सैम की बहादुरी को देखते हुए जर्मन के एक कमांडर ने सैम को मिलिट्री क्रॉस देकर सम्मानित किया था, जो कि सेना मंडल के लिए एक प्रमुख मेडल माना जाता है। अब आगे हम देखते हैं कि सैम जब इंडियन आर्मी में हुआ करते थे तब उनका एक बहुत ही अच्छा दोस्त हुआ करता था जिनका नाम याया खान है और उसे आप बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। तो अब कुछ साल बीत जाते हैं और अब पार्टीशन का टाइम आ चुका था। हम आजाद होने वाले थे और इंडिया और पाकिस्तान अलग होने वाला था, इसलिए अब याया खान जो है वो पाकिस्तान आर्मी में जाना चाहता था और वो सैम से भी कहता है कि तुम्हें भी पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर सैम उससे कहता है कि मेरे रग रग में इंडिया है। वो कहता है कि भले ही मैं पारसी हूँ लेकिन मेरे दिल में सिर्फ और सिर्फ इंडिया बसता है। तो एक पार्टी होती है जिसमें सारे फौजी मौजूद थे और सभी लोग अब अलग अलग रास्ते जाने वाले थे। जहाँ पर कि याया खान पाकिस्तान आर्मी में जाने वाला था तो वहीं ढेर सारे फौजी इंडियन आर्मी में जाने वाले थे। और ये सैम और याया खान की आखिरी मुलाकात थी। इसके बाद याया खान और मानिक शाह कभी भी नहीं मिले। अब आगे सीन शिफ्ट होता है गवर्नमेंट की तरफ, जहां पर कि चाचा नेहरू को दिखाया जाता है। और प्रॉब्लम यह है कि पार्टीशन तो हो गया है लेकिन पाकिस्तान जो है वो कश्मीर भी चाहता है। और उस वक्त जम्मू कश्मीर के तात्कालिक राजा हरि सिंह थे, लेकिन महाराजा हरि सिंह के लोग पाकिस्तान आर्मी से नहीं लड़ पा रहे थे। तब हरि सिंह ने इंडियन आर्मी से मदद मांगी, जिसमें हरि सिंह एक विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए मान गए थे, जिसमें रक्षा, विदेश मामले और संचार मामले शामिल थे। तो हरि सिंह उस विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर देते हैं और सब कुछ इंडियन गवर्नमेंट को सौंप देते हैं। लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा टास्क होने वाला था मानिक शाह के लिए, क्योंकि जल्द से जल्द अभी इंडियन आर्मी को तैयार करना है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान आर्मी जो है वो कश्मीर पर हमला करने वाली है। इसलिए मानिक शाह जो है वो अपने सोल्जरों को लेकर तुरंत ही कश्मीर पहुंचते हैं और वहां पहुंचकर हरि सिंह से उस विलय पत्र पर हस्ताक्षर लेते हैं। तो अब सारा कंट्रोल जो है वो इंडियन आर्मी के पास आ चुका था। तो यहाँ पर इंडियन आर्मी की एक बहुत बड़ी जीत होती है और पाकिस्तान आर्मी सरेंडर कर देती है। तो मानिक शाह का काम करने का तरीका एकदम अलग था, पर उन्हीं के साथ काम करने वाले कुछ कमांडर थे जो कि इस कामयाबी से जलते थे, जिस वजह से मानिक शाह के ऊपर ढेर सारे झूठे इल्जाम भी लगे थे। लेकिन मानिक शाह ने यह साबित कर दिया था कि उनके ऊपर जो भी इल्जाम लगे हैं वो सभी बेबुनियाद है। अब आगे कुछ सालों के बाद हम देखते हैं कि मैटर अब और भी सीरियस हो जाता है, क्योंकि भारत और चीन के बीच युद्ध छिड़ गया था और अदालती कार्रवाई के कारण मानिक शाह युद्ध में शामिल नहीं हो सके। युद्ध में भारतीय सेना को पराजय का सामना करना पड़ा। इस पराजय के लिए कौल और मेनन को मुख्य रूप से जिम्मेदार ठहराया गया। तब नवंबर उन्नीस में नेहरू ने मानिक शाह को चतुर्थ कोर की कमान संभालने के लिए कहा। तब मानिक शाह ने नेहरू जी को बताया कि उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई एक साजिश थी और उन्हें लगभग 18 महीने के लिए सस्पेंड भी कर दिया गया था। तो चाचा नेहरू ने इसके लिए मानिक शाह से माफी मांगी और फिर कुछ ही समय के अंतराल पर 2 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ को मानिक शाह को कार्यवाहक लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में नियुक्त किया गया और उन्हें तेजपुर में चतुर्थ कोर का जनरल कमांडिंग ऑफिसर नियुक्त किया गया। तो कारवार संभालने के तुरंत बाद मानिक शाह इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि चीन के साथ युद्ध में चतुर्थ कोर की विफलता में खराब नेतृत्व एक महत्वपूर्ण कारक था। उन्होंने महसूस किया कि उनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी अपने सैनिकों के मनोबल को सुधारना था। तो उन्होंने अपने सैनिकों को और भी अधिक आक्रमण तरीके से काम करने का आदेश दिया। मानिक शाह के कमान संभालने के केवल पांच दिन बाद नेहरू ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी के साथ मुख्यालय का दौरा किया। उन्होंने सैनिकों को आगे बढ़ते हुए पाया। नेहरू ने कहा कि वह नहीं चाहते कि युद्ध में और लोग मरे। तो मानिक शाह ने जवाब दिया कि उन्हें इच्छा अनुसार अपने सैनिकों की कमाल संभालने की अनुमति दी जानी चाहिए, जिसमें इंदिरा गांधी ने भी मानिक शाह का साथ दिया। हालांकि इंदिरा गांधी के पास कोई आधिकारिक पद नहीं था, फिर भी सरकार में उनका बहुत प्रभाव था। तो जब सैनिकों को अपने हिसाब से काम करने का मौका दिया गया तो पूर्वोत्तर सेना मजबूत हो गई और अब वहां सब कुछ कंट्रोल में था। अब कुछ दिनों के बाद हम देखते हैं कि अचानक से नेहरू जी को हार्ट अटैक आ जाता है, जिस वजह से उनकी मौत हो जाती है, जिस वजह से पूरा देश सदमे में था। तो एक तरफ मानिक शाह पूर्वोत्तर सेना को मजबूत कर रहे थे, जिसमें अपनी यूनिट को वो हर एक तरह के दाव पेच सिखा रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ देश के प्रधानमंत्री के रूप में इंदिरा गांधी को नियुक्त कर दिया गया था। तो अब आगे हम देखते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर का भारत पाकिस्तान का युद्ध बांग्लादेश मुक्ति युद्ध से शुरू हुआ था, जो पारंपरिक रूप से प्रभावशाली पश्चिमी पाकिस्तानियों और पूर्वी पाकिस्तानियों के बीच का संघर्ष था। उन्नीस सौ सत्तर में पूर्वी पाकिस्तानियों ने एक नए राज की मांग की थी, लेकिन पाकिस्तानी सरकार इस मांग को पूरा करने में पूरी तरह से विफल रही। तो उन्नीस सौ इकहत्तर की शुरुआत में ही पूर्वी पाकिस्तान में अलगाव की मांग ने जड़ें जमा ली। तो मार्च में पाकिस्तान सरकार ने एक नए राज पर अंकुश लगाने के लिए एक भयंकर अभियान चलाया, जिसमें पूर्वी पाकिस्तान के सैनिक और पुलिस भी शामिल थे, जिसमें हजारों पूर्वी पाकिस्तान मारे गए और लगभग एक करोड़ शरणार्थी निकटवर्ती भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल में पलायन कर गए। ये उस समय का सबसे भयंकर नरसंहार था। अप्रैल में भारत ने बांग्लादेश के रूप में एक नए राष्ट्र के गठन में सहायता करने का फैसला लिया और फिर अप्रैल के अंत में कैबिनेट बैठक के दौरान प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने मानिक शाह से पूछा कि क्या वह पाकिस्तान के साथ युद्ध के लिए तैयार है। उन्होंने उत्तर दिया कि वो इस युद्ध के लिए तैयार नहीं है। उनके अधिकांश जो सेना टुकड़ी है वह कहीं और तैनात है। उनके पास केवल बारह टैंक युद्ध ही शामिल है। और साथ ही वो ये भी बताते हैं कि आगामी मानसून के साथ हिमालय के दर्रे जल्दी खुल जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप भारी बाढ़ आएगी।
लेकिन फिर भी इंदिरा गांधी चाहती थी कि ये युद्ध हो। कैबिनेट बैठक के खत्म होने के बाद मानिक शाह ने इस्तीफा देने की पेशकश की। तब प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इस प्रस्ताव को अस्वीकृत कर दिया और बजाय इसके उन्होंने मानिक शाह से सलाह मांगी। मानिक शाह ने कहा कि यदि उन्हें उनकी शर्तों पर संघर्षों को संभालने की अनुमति दी जाए तो वे जीत की गारंटी दे सकते हैं। उन्होंने इसके लिए एक तारीख निर्धारित की और बताया कि इस तारीख को युद्ध शुरू होगा। तो फिर मानिक शाह द्वारा नियोजित रणनीति के बाद सेना ने पूर्वी पाकिस्तान में कई प्रारंभिक अभियान शुरू किए। इन अभियानों में बंगाली राष्ट्रवादियों की एक स्थानीय नागरिक सेना, जिसमें मुक्ति वाहिनी भी शामिल था, जिसे उन्होंने प्रशिक्षण देना शुरू किया। तो मुक्ति वाहिनी कैंप के बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग दी गई। तो युद्ध की आधिकारिक शुरुआत 3 दिसंबर 1971 को हुई, जब पाकिस्तानी विमानों ने देश के पश्चिमी हिस्से में भारतीय वायुसेना के ठिकानों पर बमबारी की। मानिक शाह के नेतृत्व में सेना मुख्यालय ने आगे की रणनीति तैयार की और उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया। तो जैसे जैसे युद्ध आगे बढ़ा, पाकिस्तान का प्रतिरोध चरमरा गया। भारत ने अधिकांश जगह पर कब्जा कर लिया और पाकिस्तानी सेना को अलग थलग कर दिया। और अब पाकिस्तानी सेना ने अब आत्मसमर्पण और पीछा हटना शुरू कर दिया था। हालात पर चर्चा करने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद 4 दिसंबर 1971 को इकट्ठी हुई। 7 दिसंबर को लंबी चर्चा के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका ने तत्काल संघर्ष विराम और सैनिकों की वापसी के लिए एक प्रस्ताव रखा। सोवियत संघ ने इसे दो बार वीटो किया और बंगालियों के खिलाफ पाकिस्तानी अत्याचारों के कारण यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस ने मतदान में भाग नहीं लिया। फिर भी बहुमत ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया। फिर बाद में मानिक शाह ने 9, 11 और 15 दिसंबर को रेडियो प्रसारण द्वारा पाकिस्तानी सैनिकों को संबोधित किया। उन्होंने सैनिकों को आश्वासन दिया कि यदि वे आत्मसमर्पण करते हैं तो उन्हें भारतीय सैनिकों से सम्मानजनक व्यवहार मिलेगा। तो ये युद्ध 12 दिनों तक चला और इसमें चौरानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को बंदी बना लिया गया। इसका अंत पाकिस्तान के पूर्वी हिस्सों के बिना शर्त आत्मसमर्पण के साथ हुआ और इस युद्ध के परिणाम स्वरूप एक नए राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश का जन्म हुआ। अब युद्ध के बाद इंदिरा गांधी ने मानिक शाह को फील्ड मार्शल के रूप में नियुक्त किया। उन्हें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में नियुक्त करने का निर्णय लिया। और वैसे तो मानिक शाह को उन्नीस सौ बहत्तर में सेवानिवृत्त मतलब कि रिटायर होना था, लेकिन उनका कार्यकाल छह महीने की अवधि के लिए बढ़ा दिया गया और बाद में मानिक शाह को 1 जनवरी 1973 को सशस्त्र बलों और राष्ट्र के लिए उत्कृष्ट सेवाओं की मान्यता के तौर पर फील्ड मार्शल के रूप में नियुक्त किया गया। उन्हें 3 जनवरी को राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में औपचारिक रूप से रैंक प्रदान किया गया। वे इस पद पर पदोन्नत होने वाले पहले भारतीय सैन्य अधिकारी बने। तो दोस्तों, Sam bahadur एक बायोग्राफी फिल्म है। ऐसे में इसमें कहानी नहीं वास्तविकता है। ढाई घंटे के अंदर में makers field marshal Sam Manekshaw की पूरी जिंदगी तो पर्दे पर नहीं दिखा सकते, लेकिन उनकी जिंदगी के कुछ पहलुओं पर रोशनी डाली गई है। सैम ने किस तरह से वर्ल्ड वॉर टू में बर्मा में घुसकर जापान की सेना के दांत खट्टे किए थे, किस तरह से सैम ने उन्नीस के युद्ध के बाद पूर्वोत्तर में भारतीय सेना को मजबूत किया था। इसके अलावा 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के लिए कैसे सैम की रणनीति ने पाकिस्तान के इरादे पस्त किए थे। इन सभी घटनाओं पर मेघना गुलजार का पूरा फोकस रहा है। इसके साथ साथ इंदिरा गांधी के साथ उनके रिश्ते को लेकर भी थोड़ा बहुत बताने की कोशिश की जा रही थी। और अगर आपको लग रहा है कि यह फिल्म सेना, राजनीति, युद्ध जैसे विषय पर है तो थोड़ी बोरिंग होगी, तो यह आपका महज पूर्वानुमान है। युद्ध जैसे हालातों के बीच भी इस फिल्म में कई ऐसे मौके आते हैं जब आप खुलकर हंस पाते हैं। फिल्म देखते हुए आप कल्पना कर सकते हैं कि Sam Manik shaw का सेंस ऑफ ह्यूमर कितना कमाल कर रहा होगा। इस फिल्म में सिर्फ युद्ध और सेना का अनुशासन ही नहीं, बल्कि गंभीर स्थितियों के बीच भी कई हंसने वाले दृश्य हैं। पर्दे पर एक जगह वे पीएम इंदिरा गांधी तक से स्वीटी कहते नजर आते हैं। इसी तरह बर्मा युद्ध के दौरान शरीर में नौ गोली लगने के बाद भी वे मुस्कुराते हैं। और हमने Sam Manik shaw के किस्से कहानियां बहुत सुनी है, कैसे वो एक कमरे में आते और तपाक से हर नजर उन पर टिक जाती, कैसे दिल खोलकर जीने में वो कोई संकोच नहीं करते थे, कैसे उनकी जिंदगी के कैनवास को पूरा करने के लिए लार्जर देन लाइफ रंगों की जरूरत पड़ती है। मेघना गुलजार भी उन्हें इसी नज़र से देखती है। फिल्म पूरे समय सैम को लेकर विस्मय में रहती है, चाहे फिर वो उनके डायलॉग के बाद आने वाला म्यूजिक हो या उनके आसपास के फौजी हो जो उन्हें आंखें बड़ी करके हैरानी से देखते हैं। ये फिल्म की अपनी गेज या नज़र है। एक बेहतरीन बायोपिक है भाग मिल्खा भाग। वहाँ हम मिल्खा सिंह के किरदार का पूरा आर्क देखते हैं। पाकिस्तान में जन्मा एक लड़का विभाजन ने बुरी यादें दी, खुद की मेहनत से देश का टॉप एथलीट बना। और मुझे लगा था कि फिल्म उनके लार्जर देन लाइफ नायक बनने के पीछे की घटना के साथ थोड़ा समय बिताएगी, उनकी परवरिश या बचपन के साथ ऐसे किस्से दर्शाएगी जिन्होंने उस पारसी लड़के में इतना आत्मविश्वास फूका। फिल्म ऐसा नहीं करती। हम हमेशा ऐसे ही सैम से मिलते हैं जो कॉन्फिडेंस से लिवरेज है। Sam Manik shaw की जिंदगी बड़ी और लंबी दोनों थी, उस लिहाज से एक फिल्म में सब कुछ फिट नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि उनके शुरुआती सालों को कम स्पेस मिलता है। फिल्म किसी भी तरह जल्दी जल्दी साठ के दशक और उन्नीस सौ इकहत्तर की जंग तक पहुंचना चाहती है। इस बीच उनकी पर्सनल लाइफ को थोड़ी जगह देने की कोशिश की गई है, खास तौर पर उनकी पत्नी शीलू के साथ बिताया गया वक्त। और एक्टिंग की बात करें तो सैम बने विकी कौशल को पहले सीन से देखकर लगा कि क्या वे देवानंद जैसा लहजा पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो शुरुआत में तो ऐसा ही लग रहा था, लेकिन बाद में उन्हें किरदार को समझा। उनके आत्मविश्वास को पूरी तरह खुद के आत्मसहाय के कारण देखकर लगता है कि ये कॉन्फिडेंस पहले उनके सीने में उतरा, उसके बाद वो उनकी चाल हाथों के हाव भाव में बहता चला गया। और उनकी नीली चमकीली आंखों को देखकर लगता है कि इस आदमी ने पहले ही सब कुछ ठान लिया है, अब बस करने जा रहा है। सैम के जिस एटीट्यूड की कहानियां हमने सुनी है, विकी अपने किरदार को वो देते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ ये एक्सप्लेनेशन यहीं पर खत्म होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों तक शेयर भी कीजिए ताकि आपको इसी तरह के कंटेंट हमेशा मिलते रहे। मिलते हैं एक और कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप हमारे इस चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।